Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number two, find the value of. तो हमें वैल्यू निकालना है, तो इसमें फाइव पार्ट्स है इस वीडियो में, तो हम इसको वन बाय वन करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ, ये आपका दिया हुआ है square root of eighty upon square root of four hundred five. यहाँ बताना है कि इसका वैल्यू क्या होगा। तो आप जानते हैं कि एट्टी क्या है, परफेक्ट square नहीं है, तो यहाँ पर हम जो है लॉन्ग डिवीजन मेथड से नहीं करेंगे सॉल्व, बल्कि हम करेंगे फैक्टराइजेशन मेथड से। तो एटी का कर लीजिए फैक्टराइजेशन, तो मिलेगा टू फोर जा एंड टू टू जा, फिर हो जाएगा टू वन जा एंड टू फाइव जा। मतलब कि देखिए दो का दो यहाँ ना फाइव का पेयर नहीं बन पा रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसका जो है ये जो है परफेक्ट square नहीं है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम इसको two into two into two into two और इंटू फाइव, राइट, और होल अपान, अब यहाँ भी लिख लेंगे वैसे ही सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर होगा क्या, फोर हंड्रेड फाइव का जो होगा आपका यहाँ पर तो मिलेगा आपको फाइव एट जा फोर्टी, फाइव वन जा फाइव, और यहाँ से थ्री से निकल जाएगा तो थ्री और टू जा एंड सेवन जा, फिर हो जाएगा थ्री नाइन जा, फिर थ्री थ्री जा, फिर यहाँ पे थ्री वन जा। ओके, तो यहाँ पे मिल गया मतलब कि थ्री का पेयर, यहाँ थ्री का पेयर मिल गया, फाइव हो गया। मतलब यहाँ लिख सकते हैं हम लोग three multiplied by three multiplied by three into three into five. तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, देखिए ध्यान से, अब यहाँ ध्यान दीजिएगा क्या हो रहा है। देखिए फाइव यहाँ पे कॉमन है, ठीक है, जिसका पेयर बन रहा है वो तो ठीक है, जिसका पेयर बन रहा है उसको बाहर निकाल रहेंगे और फाइव को छोड़ देंगे उसी में, मतलब मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर टू और टू का पेयर मिल रहा है, मतलब कि हम बाहर निकालेंगे टू इंटू टू, और जो फाइव है उसका पेयर नहीं बन पा रहा तो हम रूट के अंदर रखेंगे होल अपान। यहाँ देखिए थ्री का पेयर बना है, यहाँ पर थ्री का पेयर बना है, तो निकलेगा एक एक नंबर, यहाँ पर थ्री इंटू थ्री, और अंडर के अंदर वही रह जाएगा फाइव, क्योंकि फाइव का पेयर नहीं बन पा रहा। तो ऊपर और नीचे आप देख सकते हैं कि रूट फाइव रूट फाइव क्या है, सेम है यहाँ पर, और ये कैंसिल आउट कर सकते हैं आप, मीन्स डायरेक्टली ऊपर नीचे से यहाँ पर तो कुछ कटेगा नहीं इधर बाहर, तो यहाँ पर हो जाएगा टू टू जा फोर अपान थ्री थ्री जा nine, means four upon nine is your answer for this one. Okay, तो सेकेंड का क्या होगा, सेकेंड का सेकेंड पार्ट सॉल्व करते हैं। तो ये दिया हुआ है under root of four four one means four hundred forty one divided by square root of four sorry six hundred twenty five. तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि फोर फोर्टी वन को फैक्टराइज करना पड़ेगा, इसके सारे फैक्टर्स को निकालना होगा। तो हम देख सकते हैं कि ये नाइन से कट जाएगा बिल्कुल, तो नाइन से ले जाते हैं, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स एंड एट बचेगा एटी वन, नाइन नाइन जा एट्टी वन। अब ये सेवन से कट जाएगा बिल्कुल, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड सेवन वन जा सेवन।
ओके, तो यहाँ पर हमारा फैक्टराइजेशन हो चुका है। तो यहाँ लिखेंगे हम फैक्टराइजेशन इसके, और यहाँ पे हो जाएगा फोर फोर वन का three multiplied by three into seven multiplied by seven whole upon under root. इसका भी कर लेंगे तो हम जानते हैं यहाँ पे क्या होगा, हम five into five and five into five इतना होगा। यहाँ पर देखिए पेयर बना लीजिए, थ्री निकलेगा एक इंटू इसका निकलेगा सेवन अपान यहाँ पर फाइव इंटू फाइव मीन्स हो जाएगा twenty one upon twenty five. This is your answer for question second. Okay, चलिए थर्ड करते हैं। थर्ड आपका है under root of one thousand five hundred eighty seven upon under root of one thousand seven hundred twenty eight. तो देखिए इस क्वेश्चन को देखिए किसी भी क्वेश्चन को जो है आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से भी कर सकते हैं और फैक्टराइजेशन से भी कर सकते हैं, लेकिन आपको लॉन्ग डिवीजन मेथड में जब परफेक्ट square नहीं होगा तो डेसिमल में निकलने लगेगा। तो जब भी ऐसा होगा तुरंत आप क्या करिएगा कि अपना मेथड स्विच करके फैक्टराइजेशन मेथड से स्टार्ट कर दीजिएगा, ताकि जिसका जिसका पेयर नहीं बन रहा होगा वो ऊपर नीचे कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, ऐसा करना होगा। यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि लॉन्ग डिवीजन मेथड से कैंसिल आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो वन फाइव एट सेवन का निकालेंगे लॉन्ग डिवीजन मेथड से पहले। यहाँ पर देखिए पेयर बन रहा है, यहाँ बन रहा है, तो ये आपका फोर से नहीं जा पाएगा, थ्री से जाएगा पहले, थ्री थ्री जा नाइन, तो यहाँ नाइन से जाएगा तो मिलेगा सिक्स, एट सेवन उतार लेंगे और ये हो जाएगा सिक्स, और ये नाइन से बिल्कुल ही देखिए यहाँ पर कुछ अभी आपको दिख रहा होगा बिल्कुल यहाँ पे कि नाइन से ले जाएंगे तो बिल्कुल यहाँ पर नहीं जा पाएगा, मतलब कि कुछ आएगा ही नहीं, मतलब कि ये कुछ ना कुछ रिमाइंडर बच जाएगा, और जब रिमाइंडर बच जाएगा इसका मतलब कि ये जो है परफेक्ट square नहीं है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, लॉन्ग डिवीजन मेथड से नहीं करेंगे, तो हम करेंगे अब इसको फैक्टराइजेशन से, मीन्स वन फाइव एट सेवन। यही आपको ध्यान देना है, जब ना हो उससे तो तुरंत आप जो है मेथड को स्विच कर दीजिए और इसे फैक्टराइजेशन करने लगिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। अब ये फाइव ट्वेंटी नाइन जो है ट्वेंटी थ्री से कटेगा बिल्कुल, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री जा तो और ट्वेंटी थ्री वन जा। अब यहाँ पर देखिए आपका ये ट्वेंटी थ्री का पेयर बन रहा है, थ्री का पेयर नहीं बन रहा, तो इसको हम लिख लेंगे square root ऑफ, और यहाँ पर लिख लेंगे three multiplied by twenty three multiplied by twenty three whole upon square root of, यहाँ पर देखिए वन सेवन टू एट, यहाँ पर हम करेंगे फैक्टराइजेशन तो मिलेगा हमें, पहले कर, कर लेंगे थ्री से तो मिलेगा थ्री फाइव फिफ्टीन एंड टू ट्वेंटी टू हो जाएगा, तो थ्री सेवन ट्वेंटी वन एंड थ्री नाइन जा एटीन।
अब यहाँ पर 579 है, three five fifteen and two twenty two, three seven जा twenty one, one eighteen and two three, three six जा एटीन, सॉरी यहाँ पर जो है नाइन में कैसे लिख दिया, यहाँ पर थ्री सिक्स जा एटीन होगा, फाइव सेवेंटी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर फाइव सेवेंटी सिक्स को ले जाएंगे, एट से चला जाएगा बिल्कुल, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, वन सिक्सटीन हो जाएगा, एट टू जा एट से फिर से ले जाइए, एट नाइन जा सेवेंटी टू हो जाता है, नाइन वन जा नाइन, मतलब कि यहाँ पर फैक्टराइजेशन करेंगे तो मिलेगा आपको three into eight into eight into nine into nine into nine, nine को लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, मतलब हमेशा बस पेयर बनाना है आपको और क्या। देखिए अब मैंने एट को मतलब कि two into two into two नहीं लिखा हूँ मैं, क्योंकि एट का एट का पेयर तो बन ही रहा है यहाँ पर, तो क्यों हमें वैसा करना। यहाँ पर हो जाएगा twenty three under root three, ठीक है, होल अपान नीचे क्या होगा, ये एट का पेयर निकलेगा और ये थ्री का निकलेगा, मतलब कि एट थ्री या ट्वेंटी फोर और अंडर रूट में थ्री बच जाएगा यहाँ पर, जो कि कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से। और फाइनली हमारा जो आंसर होगा वो होगा twenty three upon twenty four. This is your answer for third. Okay, चलिए अब करते हैं सॉल्व फोर्थ वन। जब आपको कोई भी नोट करना होगा तो आप वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। फोर्थ वन, ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है कि under root of seventy two multiplied by under root of three hundred thirty eight. तो यहाँ पर पहले हम सेवेंटी टू को फैक्टराइज करते हैं, तो आप जानते हैं नाइन एट जा होता है seventy two, means two into two into two into three into three हो जाएगा ये। देखिए नाइन, यह है नाइन आपका, नाइन एट जा सेवेंटी टू, राइट, ये हो गया मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पे कर लीजिए फैक्टराइजेशन, थ्री हंड्रेड थर्टी एट का करेंगे फैक्टराइजेशन, पहले ले जाएंगे टू से, टू वन जा टू एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू नाइन जा एटीन। आप जानते हैं आपकी वन सिक्सटी नाइन किससे कटता है, थर्टीन थर्टीन जा होता है one sixty nine and thirteen one जा थर्टीन। ओके, तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको two into thirteen multiplied by thirteen. अब यहाँ से क्या करिए, आप जिसका पेयर बन रहा है उसको बाहर निकालिए, तो ये बन गया, ये बन गया, मीन्स टू इंटू थ्री बाहर निकल जाएगा, और जिसका पेयर नहीं बनेगा उसको अंदर ही रखे रहेंगे, तो टू एक बच गया है तो टू को अंदर रखिए इंटू, यहाँ पर देखिए पेयर बना है थर्टीन का, थर्टीन को बाहर निकाल लीजिए, और जिसका पेयर नहीं बन पा रहा उसको अंदर रखिए, मीन्स ये मिल जाएगा देखिए थ्री टू जा सिक्स, जो रूट के बाहर है उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो सिक्स रूट का फिफ्थ करने, ये आपका दिया हुआ है under root of forty five multiplied by under root of ट्वेंटी। देखिए अब यहाँ सॉल्व करना है तो आप जानते ही हैं कि 45 और 20 जो है परफेक्ट square नहीं है, तो यहाँ पर आपको फैक्टराइज करना पड़ेगा। फैक्टराइज करेंगे यदि आप 45 को तो मिलेगा आपको three into three means nine five जो होता है फोर्टी फाइव और इंटू ये हो जाएगा, देखिए ट्वेंटी को लिख सकते हैं two into two means four five जा ट्वेंटी, राइट। जिसका पेयर बन पा रहा है उसको बाहर निकाल लीजिए, मतलब कि थ्री बाहर निकल जाएगा और रूट में फाइव बचेगा। मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर देखिए टू का पेयर बन रहा है तो टू बाहर निकल जाएगा और रूट में फाइव बचेगा। यहाँ पर देखिए थ्री टू जा क्या होता है सिक्स हो जाएगा और रूट फाइव और रूट फाइव मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता ही है क्या होगा, यहाँ पर केवल फाइव बचेगा। जैसा कि मैंने प्रीवियस फोर्थ वाले पार्ट में बताया था वैसे यहाँ पर भी होगा। तो सिक्स फाइव क्या हो जाएगा थर्टी हो जाएगा, यहाँ पर थर्टी हो गया आपका answer for this part. Okay, तो होप के आपको समझ में आ गया होगा कैसे करना है। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जिनको हम लॉन्ग डिवीजन मेथड से नहीं कर पाएंगे, तो आपको फैक्टराइज करके ही चेक करना पड़ेगा कि जिसका पेयर नहीं बन पा रहा उसको अंदर रख करके फिर मल्टीप्लाई करके कुछ इसमें से ऐसा कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा या फिर मल्टीप्लाई होकर के वो एक हो जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे रूट फाइव रूट फाइव मिलकर के क्या हो गया फाइव बन गया केवल। तो ऐसे भी आपको ध्यान देना पड़ेगा क्वेश्चंस में। Thank you so much for watching, bye.